Bihar में विकास की सुगबुगाहट दिखने लगी है। इसका सबसे पहला असर गया में दिखेगा और उसके बाद मुजफ्फरपुर में। इसके अलावा हाजीपुर, पटना, बिहटा में भी दिखने वाला है। जी हां, सबसे पहले हम बात करते हैं गया की। उद्योग विभाग अब गया के टेक्सटाइल उद्योग को संस्थागत स्वरूप दिए जाने की तैयारी कर रहा है। भागलपुर के सिल्क इंडस्ट्री की जगह अब गया के मानपुर में चल रहे टेक्सटाइल उद्योग को वृहद स्वरूप दिए जाने के लिए सरकार उन्हें औद्योगिक क्षेत्र में अलग से जमीन उपलब्ध कराएगी। इसकी कवायद आरंभ की जा चुकी है। वहीं उद्योग विभाग के आला अधिकारी ने बताया है कि हाल ही में राज्य कैबिनेट ने गया में 23 एकड़ जमीन की व्यवस्था कर उसे बियाडा को उपलब्ध करा दिया है। तय किया गया है कि उस जमीन को वहां काम कर रही टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज को ही दिया जाएगा, इसलिए किसी अन्य इंडस्ट्री को गया में ली गई 23 एकड़ जमीन नहीं दी जाएगी। मतलब अब ये तो तय हो चुका है कि गया में टेक्सटाइल उद्योग अपना स्वरूप लेगा। उद्योग विभाग ने तय किया है जो 23 एकड़ जमीन गया में बियाडा को मिली है उसे पूरी तरह से टेक्सटाइल क्लस्टर के रूप में विकसित किया जाएगा। स्थानीय स्तर पर इस सेक्टर में काम कर रहे उद्यमियों को अपनी इकाई के विस्तार के लिए जमीन तो दी ही जाएगी, साथ ही साथ उन्हें काम को वृहद स्वरूप देने के लिए आर्थिक मदद भी दी जाएगी। उद्योग विभाग के संबंधित अधिकारियों ने बताया है कि गया में टेक्सटाइल के क्षेत्र में काम कर रही जो कंपनी है, अगर वे अपनी विस्तार यूनिट बियाडा द्वारा उपलब्ध कराई गई जमीन पर लगाती हैं तो उन्हें सभी लाभ मिलेंगे जो टेक्सटाइल पॉलिसी के तहत नई यूनिटों को दी जानी है। इसके अतिरिक्त उन्हें औद्योगिक प्रोत्साहन नीति के तहत दिए जाने वाला लाभ भी हासिल होगा। मुजफ्फरपुर के बेला औद्योगिक क्षेत्र में दो सौ बानवे फैक्ट्रियां हैं। इनमें से कुछ सरकारी विभागों के कार्यालय भी शामिल हैं। हालांकि दो सौ बानवे में से 55 फैक्ट्रियां बंद हैं। इनमें से कई के जमीन आवंटन को रद्द किया गया है, जबकि 34 फैक्ट्रियां निर्माणाधीन हैं। आपको बताएं कि अब Bihar सरकार और उद्योग विभाग के स्तर से मोतीपुर में वर्षों से बंद चीनी मिल की जमीन पर नया औद्योगिक क्षेत्र बसाया जा रहा है। मोतीपुर में औद्योगिक क्षेत्र बसाने के लिए पर्याप्त सरकारी जमीन, रेल यातायात, फोरलेन सड़क, बिजली, पानी और अन्य इंफ्रास्ट्रक्चर पहले से उपलब्ध हैं। वहीं मुजफ्फरपुर के अलावा उत्तर बिहार के कई प्रमुख जिलों के मध्य में बसे होने के कारण मोतीपुर में नया औद्योगिक क्षेत्र स्थापित होने से जिले के पश्चिमी इलाके का तेजी से विकास हो रहा है। हजारों युवाओं को रोजगार भी मिल रहा है। आपको बताएं कि मुजफ्फरपुर के पूर्व सांसद जॉर्ज फर्नांडिस मुजफ्फरपुर को मिनी मुंबई कहते थे। उनका सपना था कि जैसे देश की आर्थिक राजधानी मुंबई है, वैसे ही बिहार की आर्थिक और औद्योगिक राजधानी मुजफ्फरपुर बने। मुजफ्फरपुर को मुंबई की तरह बनाने के लिए उन्होंने तब कई बड़ी कंपनियों को मुजफ्फरपुर आमंत्रित किया और जिले के विकास के लिए कांटी थर्मल, आईडीपीएल, दूरदर्शन केंद्र की स्थापना भी कराई थी। वहीं मुजफ्फरपुर रेल डब्बा बनाने के कारखाने के साथ ही कई कारखाने भी खुले थे। नब्बे के दशक में मुजफ्फरपुर मिनी मुंबई बने या न बने, मिनी नरेश की भूमि जरूर बन गई और एक बार फिर से उसी दिशा में मुजफ्फरपुर काम कर रहा है। इधर के दिनों में उद्योग विभाग के द्वारा मुजफ्फरपुर में उद्योगपतियों को कई प्रकार की सुविधाएं दी जा रही हैं, जिसे लेकर बेला औद्योगिक क्षेत्र में अब इतनी फैक्ट्रियां हो चुकी हैं, जिसमें मुर्गी दाना बनाने की फैक्ट्री, पार्ले जी की फैक्ट्री, नूडल्स फैक्ट्री के साथ ही और कई फैक्ट्रियां खुल चुकी हैं।
स्थिति यह है कि फैक्ट्री खोलने के लिए बियाडा क्षेत्र में अब जमीन नहीं बची है, इसलिए वर्षों से बंद मोतीपुर चीनी मिल की जमीन को उद्योगपतियों को दिया जाएगा और यहां पर नई औद्योगिक इकाइयां लगाई जाएंगी।